Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी soul plate पार्ट टू को कि आखिर सोफिया को वो सपना बार बार क्यों आ रहा था और क्या सोफिया और रैवियल वाकई में एक दूसरे से पहले मिल चुके हैं या नहीं। ये सब आपको इस सीरीज में पता चलेगा। बट बिफोर दैट प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। So without a further ado let's get started. Sophia की बात सुनने के बाद रैवियल सोफिया की तरफ बढ़ता है। म्यूरियल को लगता है कि रैवियल सोफिया पे गुस्सा करेगा, इसलिए वो रैवियल को रोकता है, पर रैवियल को छूते ही म्यूरियल को झटका लगता है और वो दूर जाके गिरता है। रैवियल सोफिया के सिर पर अपनी उंगली रखता है और वो बेहोश हो जाती है। रैवियल ने सोफिया की मेमोरी भुला दी थी और जब सोफिया को होश आता है तो वो अपने आप को अपनी कार में ही पाती है। सोफिया को लगता है कि वो कार में ही सो गई थी। उधर रेस्टोरेंट में एक और कस्टमर आते हैं और वो soul plate मेंबर से कहते हैं कि उनके गेस्ट आने वाले हैं, इसलिए वो soul plate रेस्टोरेंट की सबसे महंगी डिश उनके गेस्ट को सर्व करे। जिसपे soul plate मैनेजर कहता है कि शेफ की रिकमेंडेशन चिकन सूप है और उनके गेस्ट ने भी यही रिक्वेस्ट किया है। तभी उस आदमी का गेस्ट वहां आ जाता है। वो गेस्ट एक लड़का था जिसका नाम योचेन था। एंजल्स उनकी डिश बनाने लगते हैं और रैवियल उस डिश में भी अपना मैजिक डाल देता है। वो आदमी योचैन को शुक्रिया कहता है क्योंकि योचैन उस आदमी की बेटी को अपनी एक किडनी डोनेट करने वाला था, जिसपे योचैन कहता है कि वो तो बस उनकी काइंडनेस को रीपे कर रहा है। योचैन उस आदमी को तब की बात याद दिलाता है जब योचैन बच्चा था और एक दिन एक स्टोर में योचैन ने अपनी बीमार माँ के लिए एक चिकन सूप चुरा लिया था, पर स्टोर की ओनर ने उसे पकड़ लिया था। तब उस आदमी ने ही योचैन को उस ओनर से बचाया था। उस आदमी ने ओनर के सामने योचैन को अपना बेटा बताया था और योचैन के चिकन सूप के लिए पे भी किया था। घर जाके योचैन ने अपनी बीमार मॉम को ये चिकन सूप खिलाया था। योचैन कहता है कि वो उनका शुक्रगुजार है कि उनकी वजह से ही वो अपनी मॉम को वो सूप खिला पाया, क्योंकि उसकी मॉम वो सूप खाना चाहती थी और उसकी मॉम ने उससे कहा था कि उनकी काइंडनेस रिपे करने के लिए योचैन एक अच्छा इंसान बने और वो उनकी इसी काइंडनेस को रिपे कर रहा है अपनी किडनी डोनेट करके। वो आदमी योचैन से उसकी मॉम के बारे में पूछता है। योचैन कहता है कि उसकी मॉम उसी रात नहीं रही थी। वो आदमी कहता है कि योचैन को उसकी बेटी के लिए किडनी डोनेट करने की जरूरत नहीं है। वो ये देखकर खुश है कि योचैन एक अच्छा इंसान बन गया है। जिसपे योचैन कहता है कि उसके सारे टेस्ट हो चुके हैं और अगर जल्दी ही ऑपरेशन नहीं किया गया तो उस आदमी की बेटी की जान को खतरा हो सकता है। योचैन बताता है कि जल्दी ही उसका एग्जाम है जिसके बाद वो डॉक्टर बन जाएगा। ये सुनकर वो आदमी खुश हो जाता है कि योचैन एक अच्छा इंसान बन गया है। वो आदमी कहता है कि वो कैसे योचैन को रिपे करेगा, जिसपे योचैन कहता है कि योचैन चाहता है कि वो उनके साथ ही चिकन सूप पिए और वो दोनों चिकन सूप पीने लगते हैं। उनके जाने के बाद एंजल सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि जल्दी ही उनकी सजा खत्म होने वाली थी और वो सब वापस हेवन जाने वाले थे। तभी रैवियल को विजन में सोफिया का ड्रीम दिखता है जिसमें वो खुद को देखता है और ये देख करके वो शॉक हो जाता है। फिर एक लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम सू था। वो अपने डैड से मिलने जाती है जहाँ उसके डैड की गर्लफ्रेंड भी थी। उसके डैड की गर्लफ्रेंड सू से पूछती है कि क्या सू उन्हें अपनी मॉम बनने देगी, जिसपे सू कहती है कि नहीं और जाने लगती है। सू को अपने डैड की गर्लफ्रेंड पसंद नहीं थी। तभी सू को उसके डैड की गर्लफ्रेंड रोक लेती है और उसे खाने को देती है, पर सू उससे बदतमीजी करती है। ये देखकर सू के डैड का हाथ सू पर उठ जाता है क्योंकि उसने उनकी गर्लफ्रेंड के साथ बुरा बिहेव किया था। सू वहां से चली जाती है। उसके बाद उसके डैड को बुरा लगता है कि उन्हें सू के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था।
और वो सू को कॉल करते हैं, पर सू उनका कॉल नहीं उठाती। सू को भूख लगती है, तभी उसे सामने Soul Plate रेस्टोरेंट नजर आता है और सू उसके अंदर चली जाती है। एंजल एरियल सू से इनवाइट मांगते हैं, पर सू के पास कोई भी इनविटेशन कार्ड नहीं था। तभी जादू से उसके पास एक इनविटेशन कार्ड आ जाता है। एरियल उससे कहता है कि वो उसे वही डिश सर्व करेंगे जो सू ने ऑर्डर की है और म्यूरियल सू के सामने उसकी फेवरेट डिश सर्व कर देता है। सू को डिशेस बहुत पसंद आती हैं। सू कहती है ये वैसी ही है जैसी उसकी मॉम उसके लिए बनाया करती थी। सू म्यूरियल से पूछती है कि क्या ये डिशेस उसने बनाई है, जिसपे म्यूरियल कहता है कि आज का ऑर्डर उसने नहीं बनाया। तभी सू के सामने एक और डिश सर्व की जाती है जो उसके डैड की गर्लफ्रेंड लाई थी। म्यूरियल कहता है कि सू के लिए ये सारी डिशेस उसके डैड की गर्लफ्रेंड ने बनाई है। एंजल्स ने अपनी पावर से सू को रेस्टोरेंट बुलाया और जादू से उसके हाथ में इनविटेशन कार्ड भी दिया। एंजल्स सू और उसके डैड की गर्लफ्रेंड के बीच में सब ठीक करना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने सू और उसके डैड की गर्लफ्रेंड को बुलाया। सू के डैड की गर्लफ्रेंड ने सू के लिए खाना बनाया। सू के डैड की गर्लफ्रेंड सू के सामने एक पेपर रख देती है जो उन्हें सू के डैड ने दिया था, जिसमें सू की मॉम की रेसिपीज लिखी हुई थी। सू के डैड की गर्लफ्रेंड सू से कहती हैं कि वो उसकी मॉम बनने की कोशिश नहीं कर रही, वो बस इस बात से खुश हैं कि उनका खाना सू को पसंद आया। सू की डैड की गर्लफ्रेंड बताती हैं कि उन्होंने और सू के डैड ने ब्रेकअप कर लिया है और सू अब अपने डैड से नाराजगी छोड़ दे और अपने डैड के साथ रहे, क्योंकि सू के डैड सू के लिए बहुत परेशान है। तभी वहाँ सू के डैड आ जाते हैं, जिन्हें सू के डैड की गर्लफ्रेंड ने बुलाया था ताकि सू अपने डैड के साथ जा सके। सू के डैड सू से पूछते हैं कि क्या वो ठीक है। सू को अपने डैड के साथ देखकर सू के डैड की गर्लफ्रेंड वहाँ से जाने लगती है। तभी सू उसे रोक लेती है। सू कहती है कि अगर वो उसके डैड से प्यार करती हैं तो वो अलग कैसे हो सकते हैं। सू कहती है कि वो अलाउ करती है कि सू के डैड और उनकी गर्लफ्रेंड शादी कर सके, पर सू इतनी जल्दी उनके साथ अच्छा बिहेव नहीं कर सकती। ये सुनकर सू के डैड और उनकी गर्लफ्रेंड सू को गले लगा लेते हैं। इधर सोफिया के पास Soul Plate रेस्टोरेंट का ऑर्डर आता है और अचानक सोफिया बेहोश हो जाती है। सोफिया सपने में रैवियल को देखती है। सोफिया को मिस्टर पार्क की बेटी अपने घर ले जाती है, पर जब वो उठती है तो देखती है कि सोफिया को होश आ चुका है और वो गायब है। सोफिया बैठी होती है जब वो अपने दादाजी को अपने साथ बैठा देखती है। अब वो ठीक हो गए थे। उसके दादाजी उसे Soul Plate रेस्टोरेंट के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं कि वो जगह एंजल्स की है, वहाँ एंजल्स रहते हैं। सोफिया के दादाजी बताते हैं कि एंजल्स धरती पर ह्यूमन बॉडी में आते हैं, जिससे वो एंजल्स हर वो इमोशन फील कर सकते हैं जो ह्यूमंस फील कर सकते हैं। वो खा सकते हैं, छू सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, जैसे ह्यूमंस करते हैं। सोफिया के दादाजी बताते हैं कि वो भी एक एंजल थे और उन्हें अपनी फैमिली चाहिए थी, इसलिए उन्होंने शादी की और वो यहाँ रुक गए। सोफिया के मॉम डैड की मौत भी शायद उसके दादाजी के बुरे कर्मों की वजह से हुई और इसीलिए सोफिया एंजल्स को देख सकती है। तभी सोफिया को रैवियल दिखने लगता है और वो दोनों साथ में होते हैं। जब मिस्टर पार्क सोफिया के दादाजी से कहते हैं कि सोफिया ऐसे बिहेव करती है जैसे सोफिया के साथ कोई हो और उन्हें सोफिया को किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। पार्क ने ऐसा इसीलिए कहा था क्योंकि वो सोफिया को तो देख पा रहे थे, पर रैवियल उन्हें नजर नहीं आ रहा था, जिसपे सोफिया के दादाजी कहते हैं कि ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो लोग नॉर्मल आंखों से नहीं देख सकते। सोफिया सपने में रैवियल को देखती थी। रैवियल और सोफिया एक दूसरे से प्यार करते थे, पर रैवियल को सजा मिली थी कि वो सोफिया के साथ नहीं रह सकता, इसलिए रैवियल सोफिया को खुद से दूर रखता था और इसीलिए उसने सोफिया की मेमोरीज भी मिटा दी थी। इसलिए सोफिया को अब कुछ क्लियरली याद तो नहीं था, उसे सिर्फ सपनों में रैवियल दिखता था। पर उसके दादाजी के सच बताने की वजह से सोफिया को अपनी यादें याद आ गई थी। उधर soul plate रेस्टोरेंट में एंजल्स अपने आखिरी कस्टमर का वेट कर रहे होते हैं, क्योंकि धरती पर यह उनका लास्ट डे था। तभी वहाँ सोफिया आ जाती है। उसे देखकर रैवियल उसे दूर जाने लगता है। तभी सोफिया उसे पीछे से हक कर लेती है। रैवियल सोफिया से ऐसा करने की वजह पूछता है। सोफिया रैवियल से माफी मांगती है। सोफिया कहती है कि रैवियल की शक्ल उसके एक्स से मिलती है। तभी सोफिया के हाथ में जादू से Soul Plate का एक इनवाइट आ जाता है और सोफिया ही थी Soul Plate की लास्ट कस्टमर। रैवियल सोफिया के लिए सैलेड बनाता है और सोफिया को सर्व करता है और सोफिया पूछती है कि क्या वो उसे बस सैलेड देंगे। ये सुनकर रैवियल सैलेड वापस ले जाने लगता है, पर सोफिया उसे रोक लेती है। सोफिया को पता चलता है कि ये एंजल्स का Soul Plate में लास्ट डे है। सोफिया कहती है कि उसका एक्स उसे याद नहीं करता। सोफिया का इशारा रैवियल की तरफ था। तभी बाकी एंजल्स रैवियल और सोफिया को वहां छोड़कर चले जाते हैं। अगले दिन Soul Plate रेस्टोरेंट को सोफिया खोलती है और अब सोफिया उस रेस्टोरेंट को संभालने लगी थी। तभी वहां उसका पहला कस्टमर आ जाता है जो था रैवियल। सोफिया रैवियल को देखकर कहती है कि उसे यकीन है कि सोफिया और रैवियल जरूर मिलेंगे और ये सीरीज यहीं खत्म हो जाती है। फ्रेंड्स, शायद इस सीरीज का सीजन टू भी बन रहा है, पर वो कब आएगा इसकी अभी कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो ये था मेरा explanation fancy drama soul plate को लेकर। I hope आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। प्लीज मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा और जाने से पहले मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए, एंजॉय करिए एंड Borahae.